दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका परीक्षा खबरी में। 22 दिसंबर की महत्वपूर्ण खबरों को देखेंगे। राष्ट्रीय गणित दिवस आज 22 दिसंबर को मनाया जाता है। यह दिन महान गणितज्ञ श्रीनिवास रामानुजन की जयंती के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। रामानुजन के पास विचारों का खजाना था, जिन्होंने 20वीं सदी के गणित को बदलकर एक नया आकार दिया था और आगे के रिसर्च के लिए एक नया आधार दिया था। ये विचार 21वीं सदी के गणित को आकार देते रहते हैं। राष्ट्रीय गणित दिवस मनाने के पीछे मुख्य उद्देश्य लोगों को गणित के विकास और मानवता के विकास में इसके महत्व से अवगत कराना है। तत्कालीन प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह द्वारा 26 फरवरी 2012 को भारतीय गणित प्रतिभा श्रीनिवास रामानुजन के जन्म की 125वीं वर्षगांठ के अवसर पर इस दिन को मनाए जाने की घोषणा की गई थी। वर्ष 2012 को राष्ट्रीय गणित वर्ष के रूप में भी मनाया गया था। तो 2012 जो है राष्ट्रीय गणित वर्ष के रूप में था और 2012 से ही शुरुआत हुई थी इसको मनाने की। एआईएम नीति आयोग यूएनसीडीएफ ने की पहले एग्रीटेक चैलेंज कोहार्ट की घोषणा। अटल इनोवेशन मिशन एआईएम जो कि नीति आयोग का ही एक मिशन है। नीति आयोग और संयुक्त राष्ट्र पूंजी विकास कोष यूएनसीडीएफ ने 21 दिसंबर 2021 को अपने कृषि तकनीक कार्यक्रम के लिए अपना पहला एग्रीटेक चैलेंज कोहार्ट शुरू किया। इसे साउथ साउथ इनोवेशन प्लेटफॉर्म के तहत लॉन्च किया गया था। कृषि तकनीक कार्यक्रम का उद्देश्य पूरे एशिया और अफ्रीका के छोटे किसानों को महामारी के बाद की चुनौतियों का समाधान करने में मदद करना है। नीति आयोग की बात करें तो 1 जनवरी 2015 को थिंक टैंक के रूप में अस्तित्व में आया नीति आयोग का मुख्य कार्य न्यू इंडिया के निर्माण का विजन एवं इसके लिए रणनीतिक मसौदा बनाना तथा कार्य योजनाएँ तैयार करना है। केंद्र सरकार की नीति निर्धारण संस्था के रूप में नीति आयोग देश भर में सुझाव आमंत्रित करके जन भागीदारी एवं राज्य सरकारों की भागीदारी से नीतियां बनाने का काम करता है। अगस्त 2014 को प्रधानमंत्री ने योजना आयोग को भंग करने की घोषणा की थी और उसके बाद योजना आयोग के भंग होने के साथ ही पंचवर्षीय योजना का युग भी समाप्त हो गया। नीति आयोग की स्थापना के बाद योजना के अंतर्गत व्यय और गैर योजना अंतर्गत व्यय का अंतर समाप्त हो चुका है। अब केंद्र सरकार ने से राज्य सरकारों को धनराशि का हस्तांतरण केवल केंद्रीय वित्त आयोग की सिफारिशों के आधार पर होता है। उल्लेखनीय है कि नीति आयोग योजना आयोग की भांति भारत सरकार के केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा सृजित एक निकाय है। इस प्रकार यह न तो संवैधानिक और न वैधानिक निकाय है। दूसरे शब्दों में कहें तो यह एक संविधानेतर निकाय होने के साथ ही एक गैर वैधानिक निकाय भी है।
एम्मा रादुकानु ने जीता BBC sports personality of the year 2021 का खिताब। यूएस ओपन चैंपियन थी एम्मा रादुकानु, इनको BBC sports personality of the year 2021 चुना गया है। वह डब्ल्यूटीए के सड़सठ साल के इतिहास में यह पुरस्कार जीतने वाली तीसरी महिला टेनिस संघ खिलाड़ी बन गई हैं। रादुकानु सितंबर 2021 में फ्लशिंग मीडोज फाइनल में लेला फर्नांडीज को हराकर ग्रैंड स्लैम सिंगल खिताब जीतने वाली पहली ब्रिटिश महिला बनी थी। हैदराबाद में शुरू हुआ भारत का पहला अंतर्राष्ट्रीय मध्यस्थता और सुलह केंद्र। कहाँ? हैदराबाद में। तो भारत का पहला अंतर्राष्ट्रीय मध्यस्थता और सुलह केंद्र का उद्घाटन संयुक्त रूप से भारत के मुख्य न्यायाधीश एन वी रमना और तेलंगाना के मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव ने दिसंबर 2021 में हैदराबाद में किया। हैदराबाद में इसकी स्थापना देश के वैकल्पिक विवाद समाधान परिदृश्य को बढ़ाने की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम है। प्रयागराज में महिला सशक्तिकरण कार्यक्रम में शामिल हुए प्रधानमंत्री मोदी। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 21 दिसंबर 2021 को प्रयागराज का दौरा किया और महिला सशक्तिकरण पर अपनी तरह के एक कार्यक्रम में भाग लिया। इस पर प्रश्न आ सकता है, ध्यान रखिएगा। उन्होंने स्वयं सहायता समूहों के बैंक खाते में 1000 करोड़ रुपए की राशि हस्तांतरित की, जिससे एसएचजी की लगभग 16 लाख महिला सदस्यों को लाभ हुआ। उत्तर प्रदेश के लिए यह एक ऐतिहासिक दिन था, क्योंकि लगभग 4000 करोड़ रुपए की पूरक पोषण योजना पूरी तरह से महिलाओं को यहाँ पर दी गई। संसद ने पारित किया narcotics drugs and psychotropic substance विधेयक। तो संसद ने narcotics drugs and psychotropic substance संशोधन विधेयक 2021 को राज्यसभा से 20 दिसंबर 2021 को मंजूरी दे दी। यह narcotic drugs and psychotropic substance अध्यादेश 2021 को प्रतिस्थापित करेगा। ड्राफ्टिंग त्रुटि में सुधार करने के लिए विधेयक narcotics drugs and psychotropic substance act 1985 में संशोधन करता है। किसमें संशोधन करता है? 1985 वाले अधिनियम में। क्विज में देख लेते हैं, भारत और किस देश ने सूचना प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में सहयोग के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हाल ही में? तो यह है वियतनाम। भारत और वियतनाम ने। आदित्य बिरला समूह के अध्यक्ष का नाम बताइए जिन्हें Mola global entrepreneur of the year award से सम्मानित किया गया है। तो यह है Kumar Mangalam Birla, Mola global entrepreneur of the year. भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग ने किस ई कॉमर्स कंपनी पर 200 करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है? भारतीय भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग ने तो किस ई कॉमर्स कंपनी पर 200 करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है? तो विकल्प उत्तर है वीरांगना बी। तो भारत आयोग ने ई कॉमर्स कंपनी अमेजन पर, सॉरी वीरांगना नहीं अमेजन। यही होता है जब गूगल ट्रांसलेट कोई चीज़ होती है तो ऐसी गड़बड़ें हो जाती हैं। आप लोग <laughs> अमेजन कर लीजिएगा। अमेजन का अर्थ जो होता है वीरांगना होता है, तो यहाँ अमेजन के स्थान पे वीरांगना दे दिया है, ठीक है। तो अमेजन है, वीरांगना कोई, वही मैं भी आश्चर्यचकित हो गया ऑप्शन ये देख करके, अमेजन है, ठीक है। तो भारत आयोग प्रतिस्पर्धा आयोग ने ई कॉमर्स कंपनी अमेजन पर 200 करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है। बहुत महत्वपूर्ण फैक्ट है, ध्यान रखिएगा। डेटा एनालिटिक्स कंपनी यूगो द्वारा दुनिया के शीर्ष 20 सबसे प्रशंसित पुरुषों में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का रैंक क्या है? तो ये है आठवीं रैंक पे, ठीक है, आठवीं रैंक पे है। व्हाट्सएप ने भारत के कितने गांवों में डिजिटल भुगतान उत्सव की घोषणा की है? तो कुल 500 गांवों में, ठीक है। व्हाट्सएप ने भारत के 500 गांवों के लिए डिजिटल भुगतान उत्सव की घोषणा की है। अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस 2021 का विषय क्या है? तो विषय है मानव गतिशीलता की क्षमता का दोहन, अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस 2021 का विषय। भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा नियामक अनुपालन में कमियों के लिए किस बैंक पर जुर्माना अभी हाल ही में लगाया गया? तो वह है आईसीआईसीआई बैंक, 30 लाख रुपए का जुर्माना इस पे लगाया है। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने सेमीकंडक्टर्स को बढ़ावा देने के लिए कितने करोड़ उत्पादन से जुड़े प्रोत्साहन पीएलआई योजना को मंजूरी दी? तो यह है छिहत्तर हजार करोड़ रुपए की। तो केंद्रीय मंत्रिमंडल ने भारत में सेमीकंडक्टर और डिस्प्ले मैन्युफैक्चरिंग को बढ़ावा देने के लिए छिहत्तर हजार करोड़ रुपए की प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव योजना को मंजूरी दी। भारत में खलिहान उल्लू कहाँ पाया गया है? तो खलिहान उल्लू या बार्न उल्लू ये कहाँ पाया गया है पूछे तो बिहार में पाया गया है। तो बिहार के सुपौल इलाके में एक आश्चर्यजनक नज़ारे में वन कर्मियों ने एक खलिहान उल्लू को बचाया। तो ये कहाँ पाया गया? बिहार में। ओके, आज के लिए इतना ही दोस्तों, बहुत बहुत धन्यवाद।